हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे क्लास एट्थ Hindi Medium की मैथ्स की प्रश्नावली सात दशमलव दो, जिसका पहला प्रश्न है, अभाज्य गुणनखंडों की विधि द्वारा निम्नलिखित में से प्रत्येक का घनमूल ज्ञात कीजिए। जितनी भी हमें नीचे संख्याएं दे रखी हैं, हमें इन सब का घनमूल निकालना है। किस विधि से? अभाज्य गुणनखंडों की विधि से। जैसे कि हमने वर्गमूल वाला जब वर्ग और वर्गमूल वाला अध्याय छः किया था, उसमें भी हमें जो है वर्गमूल निकालना होता था अभाज्य गुणनखंडों की विधि से। तो इसमें भी हम इसको ऐसे ही करेंगे। पहला है हमारा चौसठ। तो अभाज्य गुणनखंड हम इस तरीके से निकालते हैं। तो शुरू करेंगे हम दो से, पहले दो से जाएगा, दो तिया छः, दो दूनी चार, फिर दो से सोलह, फिर दो अट्ठे सोलह, फिर दो चौक, फिर दो दूनी, फिर दो एकम। ठीक है, तो अब इसके अभाज्य गुणनखंड क्या बन गए? अब इसके जो हैं चौसठ के जो हमें वर्गमूल निकालना है, तो चौसठ का जो वर्गमूल निकालने के लिए जो इसके गुणनखंड आए हैं, देखो तीन तीन का जो है हमारा झुंड बनना चाहिए, एक दो तीन, एक ये हो गया, एक दो तीन ये हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा है एक दो तीन, एक दो तीन। अब इसमें से जो है तीन में से एक यहाँ से निकाल लेंगे और एक यहाँ से निकाल लेंगे, तो चौसठ का हो जाएगा दो गुणा दो। तो इसका जो हमारा वर्गमूल आएगा वो आएगा चौसठ का वर्गमूल आएगा दो दूनी चार। ठीक है, इसका वर्गमूल क्या हो गया? चार। सॉरी, वर्गमूल नहीं, घनमूल। हम घनमूल निकाल रहे हैं इसके अंदर, तो चौसठ का जो घनमूल है वो है चार। तो जितने भी प्रश्न हमने करने हैं, पहले हम उनका इस तरीके से अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे, उनका झुंड बनाएंगे तीन तीन का, उसमें से निकालेंगे, फिर हम उनको गुणा करेंगे तो हमारा घनमूल निकल आएगा। दूसरा है हमारा 512, इसको भी पहले दो से करेंगे, दो दूनी चार, दो पंजे दस, दो छिक बारह, फिर दो से दो एकम दो, दो दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह, फिर दो से दो छिक बारह, दो चौक आठ, फिर दो से करेंगे हम इसको, फिर हमारा ये दो से जाएगा, फिर दो से, फिर दो से, और उसके बाद दो एकम दो। ठीक है, तो सारे हमारे किससे गए? ये दो से गए। तो इसमें तीन तीन के देखो यहाँ पे झुंड बन रहे हैं। तो हम जो है 512 का हमें वर्ग घनमूल बताना है, तो दो गुणा दो गुणा दो, फिर से दो गुणा दो गुणा दो, और फिर एक बार तीसरा झुंड दो गुणा दो गुणा दो का। तो तीन तीनों में से एक एक निकाल लेंगे, दो गुणा दो गुणा दो। तो यहाँ पे अभी हमें घनमूल निकालना है, तो इसका घनमूल क्या आ जाएगा? 512 का दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ जो है इसका वो घनमूल होगा। तीसरा देखेंगे, इसका भी हम इसी तरीके से निकाल लेंगे, दो पंजे दस, दो तिया छः, और यहाँ पे आठ भी है, दो दूनी चार, दो चौक आठ, ठीक है। फिर दो से करेंगे, दो दूनी दो इधर चला जाएगा, दो छिक बारह, दो छिक बारह, दो दूनी चार, फिर दो से एक, तीन तीन, एक, फिर दो से जाएगा हमारा, अब ये जाएगा हमारा ग्यारह से, दो से नहीं जाएगा, पीछे एक है ना, इसलिए ग्यारह से जाएगा। तो ग्यारह एक कम ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, फिर ग्यारह एक कम ग्यारह, फिर हम इसको ग्यारह से करेंगे, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह एकम ग्यारह और ये ग्यारह एकम ग्यारह, तो इसका हमारा आ जाएगा घनमूल। देखो इसमें भी जो है हमारे तीन तीन के झुंड बन रहे हैं, दो गुणा दो गुणा दो, ग्यारह गुणा ग्यारह गुणा ग्यारह, तो इसमें से भी हमारे एक एक निकल आएंगे, दो गुणा ग्यारह, तो क्या हो जाएगा इसका हमारा, हमारा इसका हो जाएगा बाईस। अब ये नहीं आएगा क्योंकि अब हमने इसका घनमूल निकाल लिया है, ठीक है। तो अब हम इसको ऐसे लिखेंगे। फोर्थ देखो, फोर्थ है हमारा सत्ताईस हजार, ठीक है। अब सत्ताईस हजार जो है उसका भी इसी तरीके से करेंगे। सत्ताईस हजार का पहले करेंगे तीन से, तीन नीम सत्ताईस, फिर तीन तिया नौ, फिर तीन एकम तीन, फिर आप पांच से कर सकते हो या दो से कर सकते हो। अगर मैं पांच से करती हूँ तो पांच दूनी दस, फिर पांच चौक बीस, ठीक है। उसके बाद पांच चौक बीस हो जाएगा, फिर पांच अट्ठे चालीस, फिर दो, दो चौक आठ, दो एकम दो, और दो दूनी चार और दो एकम दो। तो यहाँ पे तीन, ये पांच, ये दो के जो है वो झुंड बन रहे हैं। तो हम लिखेंगे सत्ताईस हजार का जो वर्ग घनमूल है वो है हमारा तीन गुणा तीन गुणा तीन, पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच और दो गुणा दो गुणा दो, यानी कि यहाँ पे तीनों में से एक एक निकाल लेंगे हम। तो सत्ताईस हजार का हमारा घनमूल आएगा तीन गुणा पाँच गुणा दो, पाँच दूनी दस और दस दिया तीस, तो तीस जो है वो इसका घनमूल आया, ठीक है। अब हम देखते हैं फिफ्थ, पांचवा है एक पाँच छः दो पाँच। तो एक पाँच छः दो पाँच को आप पाँच से, इसके पीछे इकाई के स्थान पे पाँच है तो पाँच से शुरू कर लो, पाँच से पंद्रह, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच पचे पच्चीस, फिर पाँच से करो इसको, ये दोनों साथ में आ जाएंगे, पाँच छः तीस, पाँच दूनी दस, पाँच पंजे पच्चीस, फिर आप पाँच से करो, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच पंजे पच्चीस, फिर पाँच से पाँच दूनी दस, पाँच पंजे पच्चीस, फिर पाँच से पच्चीस, फिर पाँच से एक, ठीक है? तो इसका हम लिखेंगे तीन, पाँच, एक, पाँच, छः, दो, पाँच पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच। तो इसमें से तीनों में से एक एक निकाल लेंगे घनमूल निकालने के लिए। तो हमने इसमें से पाँच निकाल लिया, इसमें से पाँच। तो इसका जो हमारा घनमूल आया पाँच पंजे पच्चीस, ठीक है? उसके बाद आगे देखते हैं। सिक्स हमारा ये है, पहले दो से करो, छः नौ एक दो, फिर दो से करोगे तीन चार पाँच छः, फिर दो से करोगे दो एकम दो, दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह, फिर दो से करोगे, फिर आप दो से करोगे। आपको ये निकालना आना चाहिए क्योंकि अब आप जो है आप एट्थ क्लास में हो, ठीक है? तो आपको पता होना चाहिए कि हम इसको किस तरीके से निकालते हैं। ये हमारा फिफ्थ और सिक्स क्लास में ही जो है हमें सिखा दिया जाता है कि किस तरीके से हम इसको अभाज्य गुणनखंड से निकालते हैं। अगर आपको ये नहीं आता तो इसकी वीडियो मेरे चैनल पे है कि किस तरीके से हम जो है अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं, आप जाके वो भी देख सकते हैं। और मैंने जो दूसरा अध्याय छः करवाया है उसकी भी जो भूमिका की वीडियो मैंने उसमें भी समझाया कि कैसे हम इनको अभाज्य गुणनखंड से निकालते हैं। बहुत सिंपल होता है, आपको सिर्फ ये एक तरह से दो का पहाड़ा चल रहा है। अगर आप भाग भी करो तो कैसे करोगे, इसको भाग करके देख लेना, यही आएगा। फिर इस, इसको इससे दो से भाग करोगे तो ये आएगा। एक तरह से हम सबको दो दो से भाग कर रहे हैं, ठीक है। तब इसको हम बोलते हैं अभाज्य गुणनखंड। जब हम इसको इस तरीके से करते हैं, करते क्या है हम सबको, अभी मैंने इस पूरी संख्या को दो से भाग किया फिर ये आ गया, फिर इस पूरी संख्या को दो से भाग किया, इस पूरी संख्या को दो से भाग किया फिर ये आ गया, इसको पूरी को दो से, ऐसे मैं सबको दो दो से कर रही हूँ क्योंकि पीछे अभी क्या है चार दो छः आठ, चार दो छः आठ, तो ये सारे हमारे दो से चले जाएंगे। अब देखो यहाँ पे सत्ताईस, यहाँ पे हमने किया तो यहाँ पे आ गया था सत्ताईस, जब मैंने इसको दो से किया सत्ताईस। अब सत्ताईस जो है दो के पहाड़े में नहीं आता, तीन में आता, तो हम इसको अब तीन से कर देंगे, ठीक है। अब जितने भी हमारे गुणनखंड निकले हैं तीन तीन, उनको हम लिख लेंगे। इधर लिख देती हूँ मैं, एक तीन आठ दो चार, कितने, एक दो तीन चार, तो पहले एक लिख लेती हूँ, यहाँ पे दूसरा, यहाँ पे तीसरा और यहाँ पे हमारा चौथा झुंड आ जाएगा। सब में से एक एक निकल आएंगे, तो दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन, दो दुनी चार, चार दुनी आठ, आठ तिया चौबीस, तो चौबीस जो है वो इसका घनमूल आ गया, ये इसका घनमूल है। अब इसको भी हम पहले दो से करेंगे क्योंकि पीछे दो है, दो पंचे दस, दो पंचे दस, दो दुनी चार, दो नीम अठारह, दो नीम अठारह और दो छिक बारह। फिर दो से करेंगे, दो दूनी चार, दो सत्ते चौदह, दो छिक बारह, दो दो छिक बारह हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा दो चौक आठ और दो अट्ठे सोलह। फिर दो से एक, तीन, आठ, दो, चार, फिर दो से करेंगे तो छः, नौ, एक, दो, फिर हम दो से करेंगे तो तीन, चार, पाँच, छः, सबको आपको दो दो से करना है क्योंकि पीछे चार, दो, छः, आठ यही आ रहा, तो ये सब दो से हमारे चले जाएंगे। ठीक है, आठ छः चार, फिर आप दो से करो, दो चौक आठ, दो तिया छः, दो दूनी चार, फिर दो से करो, दो दूनी चार, दो एकम दो, दो छिक बारह, फिर दो से दो एकम दो। अब ये दोनों हम एक साथ लेंगे तो इसलिए पहले जीरो लगा देंगे, दो अट्ठे सोलह। ठीक है, अब दो पंजे दस और दो चौक आठ, फिर दो दूनी चार, दो सत्ते चौदह, अब सत्ताईस आ गया तो तीन से तीन नीम सत्ताईस, तीन तिया नौ और तीन एकम तीन। देखो कितने झुंड बने हैं, एक दो तीन, तीन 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 और ये तीन, यानी कि एक दो तीन चार तो दो के बने और एक तीन का बना है। तो इसका घनमूल एक एक जीरो पाँच नौ दो का है, एक बार, फिर दो, फिर तीन, फिर चार और आखिरी हमारा तीन का झुंड था, तीन का। सब में से हम एक एक निकाल लेंगे, एक एक जीरो पाँच दो, दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन। ठीक है, तो इन सबको गुणा करेंगे तो हमारा आएगा अड़तालीस। तो जो हमारा इसका घनमूल निकला है एक एक जीरो पाँच दो का, वो है अड़तालीस। ठीक है, ये देखो हमने आठवां कर रखा है। आठवें को भी हमने क्या करा है, सारे हमारे पहले दो से जाएंगे जब तक हमारा यहाँ पे आठ है, जैसे हमारा नौ आ गया पीछे, फिर उसके बाद हमने क्या करा, ये सारे हमारे तीन से चले जाएंगे आगे से। ठीक है, तो पहले हमारे दो तक, फिर देखेंगे कितना झुंड बना है इसमें, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन। तो क्या बना है इसका, इसका जो घनमूल है चार छः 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 पाँच छः का, दो गुणा दो गुणा दो, फिर दो गुणा दो गुणा दो, फिर तीन गुणा तीन गुणा तीन और फिर तीन गुणा तीन गुणा तीन। एक बार फिर देख लो ये सारा, इस तरीके से जो है आपको इसको करना है। ठीक है, और आपका ये जो है इनमें से एक एक निकल आएगा, तो ये आ जाएगा चार छः छः पाँच छः, दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन। तो हमारा इसका जो घनमूल है वो आ जाएगा दो दूनी चार, चार दूनी आठ और आठ, आठ तिया दो दूनी चार और चार तीय बारह और बारह तीय छत्तीस, ठीक है। तो ये इसका हमारा घनमूल आ गया। ऐसे ही जो है इसका नौवा करेंगे हम, एक सात पाँच छः एक छः का। पहले छः आठ, देखो सबको हमने पहले दो से किया क्योंकि किसी के भी छः आठ चार दो छः आठ चार आ रहा था, ठीक है। अब यहाँ पे देखो हमारा था दो छः बारह, फिर एक जो है हमारा इधर चला गया था तो दो अट्ठे सोलह और एक इधर चला गया तो बारह, दो छः बारह। अब जो है हमने इसको सात से किया, आप इसको जो है दो से भी अभी आगे और कर सकते थे, लेकिन हमने इसको सात से जो है वो यहाँ से भी हमने इसको दो से ही किया है, दो से ही किया है, दो तिया छः, दो चौक आठ और दो तिया छः, ठीक है। तो ये दो से किया है। उसके बाद फिर हमने जो इसको तीन आया तो फिर हमने इसको सात से किया, क्योंकि अभी तीन से नहीं जा सकता, चार से भी नहीं जा रहा था, पांच से भी, छह से भी नहीं जा रहा था, सबसे आप करके देख सकते हो, इसलिए फिर इसको सात से किया। सात चौक अट्ठाईस और फिर हमारा जो तीन इधर आ गया था तो ये तिरसठ बन गया, तो सात नीम तिरसठ किया, फिर सत्तू सत्ता उनचास और सात एकम सात, ठीक है। तो इस तरह से हमारे कितने दो के ग्रुप बने, एक दो तीन, ये एक बन गया, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे इसका जो घनमूल है वो है दो गुणा दो गुणा दो, फिर दो गुणा दो गुणा दो, फिर दो गुणा दो गुणा दो और फिर सात गुणा सात गुणा सात। इन सब में से एक एक निकाल लेंगे, ठीक है। दो गुणा दो गुणा दो और सात, तो दो दूनी चार हो जाएगा, चार दूनी आठ और आठ सत्ते छप्पन। तो ये जो हमारा आएगा इसका घनमूल वो आएगा छप्पन। ऐसे देखो दस वाला वाला भी जो है दसवां पार्ट हम ऐसे करेंगे, पीछे पांच है, आप पहले पांच से भी कर सकते हो, तीन से भी कर सकते हो। तो पहले मैंने तीन से किया, फिर नीचे आके इसको पांच से किया। अगर आप पहले ऊपर पांच से करो तो नीचे आपको तीन से करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसका हम लिख लेंगे, इसमें एक ये ग्रुप बन रहा है, एक ये और एक ये, तो इसका जो घनमूल हम लिखेंगे तीन गुणा तीन गुणा तीन और तीन गुणा तीन गुणा तीन और पांच गुणा पांच गुणा पांच, तो इन सब में से जो है वो एक एक निकल आएगा, ठीक है। तो हो जाएगा हमारा तीन गुणा तीन गुणा पांच, तो हो जाएगा तीन तिया नौ और नौ पंजे पैंतालीस, तो इसका जो है हमारा आएगा पैंतालीस घनमूल। तो ये हो गया हमारा प्रश्न एक। अगली वीडियो में हम इसका प्रश्न दो करेंगे। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.